वल्कम टू डॉक्टर इजी ओनलाइन फर्मेसी क्लासे आज हम डिसकस करेंगे पोसर सिंथेजिस ऑफ फिनांतरीन जो फिनांतरीन बनाने की बिदी वो भी पोसर मेथेड के दरह फिनांतरीन एक POLYNUCLEAR AROMATIC HYDROCARBON COMPOUND तो अब हम डिसकस कर रहे हैं Poser Synthesis of Phenothrene Poser Synthesis of Phenothrene में जो starting material है वो Arthonitrogenyl Deide Plus Sodium Phenylacetate है तो Arthonitrogenyl Deide क्यों? यह दिखे लडियाइड गुरूप है यह निट्रो गुरूप है यह बेंजिल तो इसके रेस्पेक्ट में यह Arthoposition पहे इसलिए Arthonitrogenyl Sodium यह है दिखे Phenyl यह बार्ला पार्ट Acetate CH2CO को बोलते हैं तो इनके वीच रेक्शन होती है वो कैसे? इस Aldeide का O और Acetate का यह कितना पार्ट है? यहां CH2CO को क्या बोलते है? Acetate Acetate का H2 यह दोनों आपस में रेक्शन करते हैं O और H2 आपस में रेक्शन करके क्या निकालते हैं water? तो water निकालने के बाद क्या होता है? इनके बीच double bond बन जाता है कैसे? CHEA है यह double bond बन गया और यह CHEA है यह वाला CHEA CHEA, sorry GDN, HG, HCL Zinc, Amalgam, Plus Hydrochloric Acid तो इसमें क्या होता है? Nitro group convert हो जाता है Amino group किसमें convert हो जाता है? Nitro group The presence of Clements and Reducing Agents GDN, HG, Plus HCL किसमें convert हो जाता है? Amino group Next system में क्या होता है? यह Amino group In presence of Sodium Nitride Plus Sulfuric Acid Temperature के ना लेंगे? 0-5 degrees के presence में 0-5 degree temperature पर यह Amino group convert हो जाता है इसमें N2-HSO4 वाला, यह जो group है वो Diagotized के convert होता है N2-HSO4 N2 क्या है? Diagotized group ठीक है? यह group इसमें convert हो जाता है इस लिए इस process को बोलते है Diagotization reaction को क्या होता है? Diagotization reaction क्यों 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 क्योंकि N2 जो है वो Diagot group ठीक है? Di मलब दो, Agot मलब Nitrogen दो Nitrogen है N2 तो इसमें बता दिया NH2 किसमें convert हो गए N2-HSO4 यह दो जाता है यह दो आपका यह दो आपका Diagotization करने के बाद जो compound बना है उसको reaction कराते हैं copper से copper से reaction कराने पर क्यों होता है? यह N2 जो था वो Nitrogen गया इसके रूप में निकल जाता है यह HSO4 जो है इस Benzene का H लेके यह वाला जो H है यह लेके H2SO4 के रूप में convert हो जाता है ठीक है? और यह direct क्या होता है? bond बन जाता है अब यह ring cyclize हो जाता है ठीक है? इसकी presence में copper की presence में तो यह compound बन गया next step में क्या करते है इस compound को reaction किसे करता है? sulfuric acid और साथ में hit करते है तो यह acid है group इसका COO COO carbon dioxide के रूप में निकल जाता है तो compound convert हो जाता है किसमें? यह वाला H इसमें जुड जाएगा और COOH carbon dioxide के रूप में तो final compound Thank you